दोस्तों स्वागत है वाड़ सर्वजी चनल पर और आज हम लोग बात करने वालनों कि एक पर्सेंट हमारी प्रोबलम होता है और 99% किसी और का प्रोबलम होता है तो दोस्तों 99% प्रोबलम क्या है कुछ भी नहीं है हम लोगों को प्रोबलम आ रहा है अगर एक चीज माइंड setup अगर हम लोग अपने जीवन में और अपने तरीकों में बदलाव ला दिये तो हमारी कोई भी शमस्या चुटकियों में solve हो सकती है कुछ छण में solve हो सकती है problem क्या है problem किसी का पैसे का है किसी के जमीन का है किसी का कार है किसी का अधर लोगों से प्रोब्लम है जो आप सॉल्व करना चाहते हैं पर एक कलती आप कर देते हैं प्रोब्लम वहीं पे सॉल्व हो सकता था पर आप प्रोब्लम वहीं सॉल्व नौ करके कुछ हड कुछ दिन आप उनसे समय लेके वो तो दुखी रहता ही रहता है उसके बदले में आपक लोग अक्सर अगर कोई बंदा गागर कोई बात बता रहा है अगर हमें कोई प्रॉब्लम बता रहा है तो सबसे पहले स्प्रोब्लम को किया जाने वहीं पे टतकाल है अंगर घर में अगर कोई शॉप लिख जांट तमनों ततकाल उसका सीर कुचल डालते हैं वैसे ही हमारी प्रोब्लम है अगर जैसे ही कोई प्रोब्लम है उसका फेस करिए और वहीं पे उसको सल्ब कर देजिए तब देखिए अपने जीवन में कैसे आनंद होता है और आपका एक परसेंट टेंशन कुछ नहीं माइने रखत है हर वित्ति के पास जो क्रोल पती है जो रोड पती है उसके पास भी प्रोब्लम रहता है अगर एक परसेंट प्रोब्लम हर इंसान के पास भगवान बना दिया है कि एक परसेंट आपके पास प्रोब्लम हमेशा ही रहेगा चाहें आप अमीर हुई क्यों नहों जाए इस द 90 होती हैं यही तमाम चीजों में आओ कि लोगों के पास rozp हमारे पास आते हैं अगर वही प्राब्लम लोग तौण्त सौल्ग कर दें तो हमारी प्राब्लम नउ बनr हमको अंदर जगा दे दते हैं वो प्रॉब्लम हमारे अंदर जघा बनाके एक बढ़ा सा घर बना लेता है कि गर को तोड़ना इमोल होता है हमारे लिए और वही प्रॉबलम हमारे जान को खत्रा भी दे सकता है हार अटेक भी आ सकता है तमाम बीमारियों से वो हमें ग्रेसित कर देता है कि अब हमें डाक्टर भी नहीं बचा पाता है तब कर तब आई प्रोब्लम आ गया तो ऐसे बचना वेलकुल जरूरी है अगर आपके घर में भी कोई प्रोब्लम आ रहा है तो सबसे पहले वहीं पर सॉल्व करना उचित समझे नो क्यों चे कुछ दीन दीजिए अगर दीन दीए तमाम हो गए अगर दीन नहीं दीए तो प्रोब्लम समाप्त हो जाए तो यही है आज का ससन अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सस्क्राइब करिएगा और बेल आइकन दवाना मत बुलेगा तब तक के लिए जैहें